नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS. मैं हूं आपके साथ साक्षी। मध्य प्रदेश सरकार लगातार जनहितैषी योजनाएं चला रही है। उसी सिलसिले में गौशाला की भी आधारशिला रखी गई थी, लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि निचले स्तर पर लगातार भ्रष्टाचार किया जा रहा है, जिससे आवारा मवेशियों की निजात कहीं भी मिलती हुई नहीं दिख रही है। ताजा मामला सिरमौर जनपद अंतर्गत ग्राम पंचायत उमरी का है, जहां पर जिम्मेदार अधिकारियों कर्मचारियों के माध्यम से तय सीमा में गौशाला का निर्माण नहीं कराया गया। समाज सेवी सिद्धार्थ मिश्रा ने बताया कि लगभग दोनों गौशाला को मिलाकर उनचास लाख की राशि का राशि आहरित गई है। जितने की राशि आहरित हुई है उतने का कार्य नहीं हुआ और जितने की राशि आहरित हुई है उसमें गुणवत्ता विहीन कार्य किया गया। मामले को लेकर ग्राम पंचायत उमरी के ही उप सरपंच विपिन कुमार मिश्रा ने भी लगातार अपनी आवाज बुलंद की है। उन्होंने बताया कि निर्माणाधीन गौशाला में जितने भी कार्य हुआ है, जिला पंचायत सीईओ और कलेक्टर महोदय खुद मामले में संज्ञान लें ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो सके। आपको बता दें, मध्य प्रदेश सरकार ने गौशाला निर्माण के लिए लगभग अड़तीस लाख की राशि निर्धारित की है, जिसमें ग्राम पंचायत उमरी में जो गौशाला निर्माणाधीन है, जिनकी लागत लगभग पचहत्तर लाख आंकी गई है।
सिरमौर जनपद अंतर्गत ग्राम पंचायत उमरी में निर्माणाधीन गौशाला को लेकर आपने काफ़ी आपत्तियां जिला पंचायत स्तर में भी उठाई है, जनपद स्तर में भी। क्या कुछ है आपको लगता है यहाँ गड़बड़ी हुई है?
जी बिल्कुल, जैसा कि आप जानते हैं कि काफ़ी समय से पिछले तीन से चार सालों से लगातार यहाँ पर निर्माण कार्य चल रहा है, लेकिन अब तक उमरी ग्राम पंचायत में दो गौशालाएं शासन के गाइडलाइन के तहत बनाई जानी थी, जिनमें क्रमांक एक गौशाला में करीब 28 लाख रुपए अब तक भुगतान हो चुका है और दूसरी गौशाला में 21 लाख, क्रमांक दो में लगभग 21 लाख रुपए का भुगतान हुआ है। जिस एवरेज से भुगतान हुआ है उस एवरेज से उमरी ग्राम पंचायत में, ये तो जांच का विषय है, जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी को इस पर जांच बैठानी चाहिए, जिससे जितना भुगतान हुआ है उतना काम हुआ है कि नहीं हुआ है यह स्पष्ट हो। दूसरी ओर जिस तरह से उमरी गौशाला में आ, काम चल रहा है तो जो काम हुआ भी है तो वो भी लगातार देखने में आया है कि गुणवत्ता विहीन कार्य उपयंत्री की मिलीभगत से किया जा रहा है। तो ये गंभीर प्रश्न चिन्ह है और आप जानते हैं कि इस समय पर आ, किसानों की फसल को भी लगातार मवेशी, आवारा मवेशी नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो तीन से चार साल से गौशाला जो प्रगति पर है, वो गौशाला अगर पहले बन गई होती तो जो मवेशियों की फसल को क्षति हो रही है उससे भी बचा जा सकता था। अब ये तो मुख्य कार्यपालन अधिकारी जनपद पंचायत सिरमौर को भी आ, आ, इस पर तेज़ी से जांच के लिए आदेश देना चाहिए। और जहां तक बात है, मैं रीवा कलेक्टर महोदय से भी निवेदन करूंगा कि करीब तीन से चार सालों से यह गौशाला लगातार प्रगति पर है, लेकिन आज तक कंप्लीट नहीं हुई, तो इसमें किसका दोष है ये तो जिला कलेक्टर को जांच करवा के इस पर कार्रवाई करनी चाहिए।
हमारे साथ ग्राम पंचायत उमरी के उप सरपंच विपिन मिश्रा हैं। यहाँ पर निर्माणाधीन गौशाला दो हैं, एक का लगभग काम हुआ है, दूसरा चालू है। क्या लगता है आपको वहाँ कितना गुणवत्तापूर्ण कार्य है, कितना गुणवत्ताहीन हुआ है?
मेरे हिसाब से यहाँ पे आज करीबन चार साल से कार्य प्रगतिशील दिखाया जा रहा है और लेकिन जिस हिसाब से कार्य चल रहा है, हमें अभी लगता नहीं है कि ये दो तीन साल और कंप्लीट हो पाएगा। और हमारे यहाँ पे उपयंत्री जो हैं भोला पटेल जी, उनके और सरपंच महोदय के मिली भगत से जो भ्रष्टाचार यहाँ पे किया गया है, कई बार इसका मैं आवेदन भी दे चुका हूँ जांच के लिए। और माननीय कार्यपालन अधिकारी सिरमौर इसमें कोई कार्रवाई करने के इच्छुक नहीं दिख रहे हैं। तो मेरा निवेदन ये था कि अगर कार्रवाई करते तो ठीक है, नहीं तो इसकी मैं पूरा ब्यौरा लेके कलेक्टर महोदय और जिला सीईओ महोदय के पास जाना चाह रहा हूँ और पूरा रिकॉर्ड दे के ये मैं उनसे ये निवेदन करना चाह रहा हूँ कि इसकी तत्काल जांच कराई जाए और जो हमारे किसान भाइयों का नुकसान हो रहा है मवेशियों के माध्यम से, उनको तत्काल कंप्लीट करा के रुकवाया जाए।